हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? और मैं K. P. Sant, आप सभी का न्यू ब्लॉग में स्वागत है दोस्तों। तो आप, आप, आप लोगों को बता दूं कि ये प्रगति मैदान चला जाता है मेरे लेफ्ट में और सीधा राजघाट के लिए I S B T बिल्कुल चला जाता है। तो यहाँ से हम चलेंगे आगे, हमें यू टर्न लेना है। यू टर्न लेने के बाद में हम दिल्ली टू मेरठ एक्सप्रेसवे पर चढ़ जाएंगे गाइस। तो अगर सीधे जाते हैं, इसी रास्ते पर अगर सीधे जाते हैं तो सराय काले खां और आश्रम, नोएडा और फरीदाबाद के लिए निकल जाता है सीधा सीधा दोस्तों। तो उससे पहले ही ये फ्लाईओवर आ गया, उस फ्लाईओवर से हम लेफ़्ट ले लेंगे और एक्सप्रेसवे पर चढ़ जाएंगे। तो तस्वीरें देखो कि कितनी सुंदर एक्सप्रेसवे बनाया गया है गडकरी साहब ने और मोदी सरकार के राज्य में बनाया गया है। क्या पहले आपको बता दूं कि इतना ज़्यादा जाम, इतना ज़्यादा जाम रहता था गाज़ियाबाद से यहाँ तक आने के लिए, जहाँ से मैंने स्टार्ट किया, इतना जाम रहता था कि आपको क्या बताएं। तीन तीन चार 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 घंटे फंसे रहते थे। जब से सरकार मोदी जी आई है, उन्होंने ये एक्सप्रेसवे बनवाया। नितीन गडकरी साहब ने इतना अच्छा इसको बना के दिया कि जिसका नाम है भारत का पहला एक्सप्रेसवे दिल्ली टू मेरठ। एक ऐसा एक्सप्रेसवे है, इतना सुंदर बनाया है गडकरी साहब ने कि जहाँ से मैंने स्टार्ट किया है और जहाँ पर ये ख़त्म होगा Lal Kuan Ghaziabad, मात्र पाँच दस मिनट में आपको पहुँचा देगा। इतना फास्ट हाईवे है ये। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं, इतना सुंदर नज़ारा, इतना सुंदर रोड भारत के किसी राज्य में नहीं है, जो कि उत्तर प्रदेश में गाज़ियाबाद शहर में ये बनाया गया है। देखो आप लोग तस्वीरें। तो आपको दिखाएंगे आगे जाके क्या इसमें रेलवे ब्रिज का चिपियाना बुजुर्ग, वहाँ पर एक, एक साइड में ब्रिज बन चुका था और दूसरी साइड में नहीं बना था। तो वहीं पर काफ़ी ज़्यादा जाम रहता है, बहुत ज़्यादा जाम रहता था। अब थोड़ा-थोड़ा है क्योंकि और कुछ दिनों का काम बचा हुआ है। तो उसकी ये जो तीन पट्टी है ना, ये तो कंप्लीट हो गई है, लास्ट वाली एक पट्टी बची हुई है, उसको भी उस पर कंस्ट्रक्शन चल रहा है। तो आप लोगों को दिखाएंगे पूरा, आप बने रहो ब्लॉग के साथ में। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को दिखाया जाए कि एक्सप्रेस वे कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ है। बाकी है बहुत सुंदर, किसी दिन रात में आएंगे जब आपको दिखाएंगे।
एक्सप्रेसवे की खूबसूरती क्या है। देखो ये अक्षरधाम है, इधर लेफ्ट में जाते हैं तो लक्ष्मी नगर, राइट में जाते हैं तो नोएडा के लिए। देखो अब वैसे तो लाइटें जलने लगी हैं हल्की हल्की, लेकिन इसमें 10-11 बजे आने के बाद में पता चलता है कि क्या एक्सप्रेस पे है, क्या इसकी लाइटिंग है। इतना सुंदर चमकता है देखने में, क्या बताएं आपको। तो आप लोगों को व्यू दिखाएंगे उसका। चलिए जब तक आप एंजॉय कीजिए, और ऐसे ही मैं कंटेंट लाता रहता हूँ आप लोगों के आप लोगों के लिए, ताकि आपको दिखा सकूँ कि जो जो मैं चीज़ें दिखाता हूँ आपको या दिखा चुका हूँ उसमें इम्प्रूवमेंट कितना आया है। बाकी आप लोगों को नई नई चीज़ें भी मैं दिखाता रहता हूँ, तो आप लोग सपोर्ट करो, देखने की कोशिश करो कि इन चीज़ों के साथ साथ में मैं आप लोगों को और भी चीज़ें दिखाने की कोशिश करता हूँ, तो उन्हें पे भी आप लोग सपोर्ट करो कि जब तक सपोर्ट नहीं करोगे तब तक मैं आप लोगों को कुछ दिखा ही नहीं सकता। तो दिखा जब ही पाऊँगा जब आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मुझे सपोर्ट करोगे, और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करोगे तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी अच्छी चीज़ें दिखाने की कोशिश करूँगा आप लोगों को। आप लोगों के बीच में पर डे आते रहेंगे, पर डे कहीं ना कहीं का आपको ब्लॉग मिलेगा, चाहे शहर में हो चाहे शहर से बाहर हो, लेकिन मिलेगा डेली। तो आप लोग देखने के लिए स्टाइट एक्साइटेड रहा करो और ज़्यादा से ज़्यादा देखा करो। जो भी मैं वीडियो डालता हूँ, जो भी आप लोगों के पास में आता है, वो सब आप लोगों को दिखाने की कोशिश करता हूँ। लेकिन देख के और मुझे बताओ, कमेंट करो मुझे कि क्या देखना चाहते हो, कहाँ पर क्या देखना है, उसके बारे में मैं सब कुछ आप लोगों को डिटेल के साथ दिखाने की कोशिश करूँगा। बाकी हर वीडियो को, हर ब्लॉग, हर वीडियो को एंजॉय करते रहिए आप लोग, बस और क्या चाहिए मुझे। जितना आप एंजॉय करोगे बस मेरे लिए वही बहुत है। मेरे को लगेगा हाँ मैं अपने पब्लिक के लिए, अपनी फैमिली के लिए मैं ये सब करता हूँ, दिखाता हूँ कहाँ क्या जाता हूँ, क्या मुसीबत होती है वहाँ जाने में, सब कुछ आप लोगों के साथ में शेयर किया करूँगा मैं। कोशिश मेरी यही रहती है कि आप लोगों के बीच में अच्छी से अच्छी चीज़ों को मैं दिखाने की कोशिश करूं, उनके बारे में बताने की कोशिश करूं, वो किस मेहनत से बनती है, वहाँ पर जाने में कितनी मेहनत लगती है, वो सब कुछ आप लोगों को मैं दिखाने की और बताने की कोशिश करूँगा और करता रहूँगा। ये मेरा सिद्धांत है।
तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा देखो, एंजॉय करो। देखो इतना खूबसूरत एक्सप्रेसवे है कि हमारे इंडिया का पहला एक्सप्रेसवे यही है, Delhi to Meerut expressway NH24। और आपको बता दूं गाइस कि ये 16 लेन का बना हुआ है, टोटल इसमें 16 लेनें हैं। तो आप लोग एंजॉय करो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को। आगे मिलते गाइस देख सकते हैं आप लोग कि यहाँ पर ये कंस्ट्रक्शन चल रहा है। देखिए NH24 का देख सकते हैं आप लोग तस्वीरें। ये पहले बन चुका था, ये अब बन के तैयार हुआ है। बस इसका एक पोर्शन और बचा है, वो भी जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। तो देख सकते हैं ये तस्वीरें, क्योंकि ये क्रेन मशीन खड़ी हुई है और इसमें ये लगाया जा रहा है लोहे वाला। ये देखिए कितना लंबा चौड़ा है ये, और यही लगाया जाएगा लास्ट में, फिर ये कंप्लीट हो जाएगा। फिर यहाँ पे कोई ही जाम जूम नहीं रहेगा। देखो अभी रिसेंटली में बना है नहीं बना है, आप लोग देख सकते हैं तस्वीरों के माध्यम से।
तो ऐसे ही मैं ब्लॉग्स आप लोगों के बीच में लाता रहता हूँ, आप लोगों को दिखाता रहता हूँ। और आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों हमें लाइक शेयर कमेंट करें ज़्यादा से ज़्यादा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप लोगों ने अभी तक तो कर लो, नीचे है रेड कलर का बटन, उसे प्रेस कर दो, तुरंत बेल आइकन बजा दो, चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। और ऐसे ही ब्लॉग्स आप लोगों के बीच में K. P Sant कंटिन्यू लाता रहेगा दोस्तों। तो देख सकते हैं ये चिपियाना बुजुर्ग का ब्रिज था इंडियन रेलवे का, और उससे थोड़ा सा आगे चलेंगे तो ये लाल कुएं का फ्लाईओवर आ जाता है। ये लाल कुएं के लिए चला जाता है नीचे जीटी रोड पे भाटिया मोड़ होते हुए, और अंदर ये मेन गाजियाबाद सिटी के अंदर, मेन गाजियाबाद सिटी के अंदर आपको बता दूं दोस्तों जीटी रोड आता है। तो देख सकते हैं ये तस्वीरें, ये सारा एन एच ट्वेंटी फोर ही है गाइस। चलिए जय हिंद जय भारत गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।